नमस्का दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चनल पीके गुरूजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैथ का पिष्ण सॉल्व करने वाले हैं तो चलिए पहले पिष्ण को देख लेते हैं पिष्ण हमारा क्या है पिष्ण है कि एक माली 17956 पौधे इस प्रकार लगात है कि प्रतेक पंग्ती में उतने ही पौधे हैं जितनी पंग्तियां हैं एक पंग्ती में कितने पौधे हैं ठीक है अब हमें मान लेते हैं कि माना की एक्स पंग्तियां हैं और प्रतेक पंग्ती में एक्स पौधे हैं ठीक है एक्स पंग्तियां है और प्रतेक पंग्ती में एक्स पौधे हैं तो अब कितने टूटल पौधे हो जाएंगे x पंक्तियों में x पोधी बरावर प्रिस्टन ने कहा है कितने पोधी लगने है 17,956 x का गुड़ा जब x में होगा तो क्या आएगा x स्क्वाइर बरावर है 17,956 x बरावर क्या हो जाएगा वहाँ पर स्क्वाइर रूट लग जाएगा 17,956 यहीं 17,956 के अब हमें क्या निकाल ला है इस्क्वाइर रूट यहीं बर्ग मूल निकाल ला है तो 17,956 इसको हम दो से पहले डिवाइड करेंगे दो से किया आठ बाज आएगा एक बचा नो बाज आएगा एक बचा साथ बाज आएगा और फिर आठ बाज आएगा तो दूसरे करेंगे दो चोको वाट दो चोको वाट दो अट्टे चोला दो नम अठारा अब जाएगा सरसट बार ठीके और एक भी सरसट का ही बर्ग मूल होता है तो यहाँ सरसट एकम सरसट क्या निकल के आया एक्स बराबर दो गुड़ा दो गुड़ा सरसट गुड़ा सरसट तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा दो गुड़ा सरसट जब गुड़ा करेंगे तो साथ दूनी चोदा छे दूनी बारा एक तेरा यानि इतने पोधे हैं और इतने ही पंगती हैं तो क्या निकल के बेल हुआई X बराबर 134 आया यानि 134 पिते पंगती में पोधे हैं और 134 ही पंगतियां हैं ठीक है तो ऐसे ही नौलेज बढ़ाने वाले वीडियो देखने के लिए जुड़े रहे आपके अपने चनल P.K. गुरू जी के साथ नमस्कार